नमस्कार दोस्तों, आपके अपने चैनल mobile mentor में आपका स्वागत है। अभी तक अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए ताकि आपको आने वाले तमाम वीडियो की नोटिफिकेशन आपको पहले ही मिल जाए। आगे बढ़ने से पहले आपको एक इम्पोर्टेंट अनाउंसमेंट करना चाहता हूँ। आप हमें इंस्टाग्राम पेज पर भी अभी फॉलो कर सकते हो, क्या डॉट MOBILE MENTOR. आप ये इंस्टाग्राम पेज पर सर्च कीजिए और हमें फॉलो कीजिए ताकि आपको इंस्टाग्राम पेज के ऊपर भी हमारे लेटेस्ट वीडियो की जो आने वाली नोटिफिकेशन है वो वहाँ पर मिल जाएगी। इसके अलावा आप हमारे एक चैनल और एक ग्रुप को टेलीग्राम पर भी ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम एप्लीकेशन प्ले स्टोर से डाउनलोड कीजिए, वहाँ पर आप जाके सर्च कीजिए at the rate mobile mentor, तो वहाँ पर आपको हमारा चैनल मिल जाएगा और at the rate mobile underscore mentor इसमें हमारा ग्रुप मिल जाएगा। तो आप ग्रुप ज्वाइन करके स्टूडेंट डिस्कशन में आप इन्वॉल्व हो सकते हो। इसी तरीके से आप हमसे जुड़ सकते हैं।
आज के सेशन में हम लेने वाले हैं approximation based examples of simplifications. देखिए ऐसे क्वेश्चन जो है आपको एग्जाम में पाँच मार्क्स के पूछे जाते हैं, तो ये अप्रोक्सीमेट वैल्यूज़ बेस्ड जो एग्जाम्पल्स हैं ये एग्जामिनेशंस में बहुत बार पूछे गए हैं। और मैं आपको बताना चाहूँगा ये जो क्वेश्चन आज हम डिस्कस करने वाले हैं ये प्रीवियस ईयर सॉल्व क्वेश्चन ही हैं, यानी कि आपको एग्जामिनेशंस में इससे पहले पूछे गए होंगे। तो इसी में से मैंने ये उठाए हैं क्वेश्चंस। देखिए क्वेश्चन थोड़े से टफ है और टाइम कंज्यूमिंग भी है, तो मैं आपको अभी से बताना चाहूँगा कि वीडियो थोड़ा लंबा जा सकता है, बट आप जो हैं ये जो ट्रिक्स एंड टिप्स हैं ये पूरी तरीके से ध्यान में दीजिए। जो भी अभी तक हमने जो ट्रिक्स एंड टिप्स मैंने आपको दी थी, जो वैदिक मैथ सेशन है, बेसिक मैथ सेशन है या Simplification है, उसमें जो भी जितनी भी ट्रिक्स करवाई है वो सभी ट्रिक्स यहाँ पर हमें यूटिलाइज़ करनी होगी। तो ये एक तरीके से कंबाइंड कॉमन एक्सरसाइज है, तो आप सब जो हैं इसमें स्पेशली फोकस कीजिए। अगर आपने थोड़ा सा भी वीडियो स्किप किया या नहीं देखा तो आपको दिक्कत हो सकती है, because इसमें आपकी ट्रिक चली जाएगी। एज वेल एज मैं आपको बताना चाहूँगा कि बीच बीच में मैं आपको वीडियो भी रिकमेंड करूँगा। अगर आपने जस्ट सिंपल है जो भी रिलेटेड टॉपिक है अगर आपने उसके वीडियो नहीं देखे हैं तो ऊपर आई बटन पर जाके क्लिक कर लेना, तो वो सभी वीडियोस जो हैं यहाँ पर कवर्ड हो जाएंगे। ठीक है, तो चलो बढ़ते हैं आज के सेशन की तरफ। देखिए क्वेश्चन नंबर 423 है जिसमें आपको दिखाई दे रहा होगा रूट सेवन थर्टी है plus root three three six five है is equal to question mark into four point nine three six. अब देखिए यहाँ पर आपको क्या बोला है, अप्रोक्सीमेट वैल्यूज है। दूसरी चीज़ आप नोट करोगे तो यहाँ पर कहीं पर भी ऑप्शन में नन करके कोई भी ऑप्शन नहीं है। ठीक है, ये आपने ये पहली चीज़ क्या नोट की, ये यहाँ पर क्या है अप्रोक्सीमेट वैल्यू। देखिए यहाँ पर ये लिखा होगा अप्रोक्सीमेट वैल्यू। दूसरी चीज़ क्या नोट की कि यहाँ पर आपको नन ऑप्शन नहीं है, आप देखिए। तीसरी चीज़ तीसरी चीज़ जो आपको नोट करनी है वो क्या नोट करनी है, देखिए आपको ऑप्शन नोट करने हैं। देखिए आपके ऑप्शन क्या है, 13, 15, 17, 19, 21। देखिए सभी ऑप्शन एक दूसरे के बहुत ही करीब है। आप देखिए, यानी कि अगर आपने थोड़े से भी मिस्टेक्स की कैलकुलेशंस में या नियर बाई कैलकुलेशन करने की कोशिश की तो हमारा ऑप्शन जो है वो चेंज हो जाएगा। इसका मतलब ये हुआ। तो यहाँ पर हमें जो है परफेक्ट कैलकुलेशंस करना है। आपको एक चीज़ याद रखनी है, थोड़ा सा परफेक्शन, भले ही यहाँ पर अप्रोक्सीमेट वैल्यू बोली है बट थोड़ा सा परफेक्शन रहेगा तो ज़्यादा बेटर रहेगा। रीज़न इज़ that अगर आप अप्रोक्सीमेटली देखिए, अगर किसी क्वेश्चन का आंसर अगर 14 बन रहा है फॉर एग्जांपल इसी किसी क्वेश्चन का, तो आप 13 दोगे या 15 दोगे, या 14.01 आ रहा है या 13.99 आ रहा है, अप्रोक्सीमेटली आपने कैलकुलेट किया तो आपको दिक्कत हो सकती है और आपका आंसर गलत हो सकता है। तो आपको जो है सही ऑप्शन का चुनाव करना यहाँ पर हद से ज़्यादा ज़रूरी है। तो इसके लिए आपको जो है पूरे की पूरा जो लेक्चर है वो पूरा देखना पड़ेगा, ठीक है। तो देखते हैं, देखिए यहाँ पर रूट सेवन थर्टी है। अभी तक जो हमने देखा है, हमने परफेक्ट स्क्वायर नंबर देखा था यहाँ पर, बट यहाँ पर तो इम्परफेक्ट स्क्वायर है। देखिए आपको नंबर देखते ही समझ में आ जाना चाहिए ये इम्परफेक्ट स्क्वायर है, बिकॉज जस्ट सिंपल है, मुझे तो स्क्वायर एंड क्यूब से याद है, ठीक है, बट आपको शायद याद ना होंगे। मैंने आपको पहले भी बोला था कि आपको अभी से एटलीस्ट वन टू फिफ्टी तक के स्क्वायर अगर आप कर लेते हो तो बहुत बढ़िया होती है, आपकी स्पीड बहुत उत्तम होगी। जब आप ये ऐसे प्रकार के कोई भी क्वेश्चन देखोगे तो आपको मालूम अंदाज़ा लग जाएगा ये किस नंबर के आसपास का परफेक्ट रूट है। तो चलो बढ़ते हैं। देखिए रूट सेवन थर्टी है, तो रेखा रूट सेवन थर्टी देखिए हमें मालूम है ट्वेंटी सेवन का स्क्वायर क्या बनता है सेवन ट्वेंटी नाइन। तो यहाँ पर वैल्यू क्या है ट्वेंटी सेवन प्लस यहाँ पर क्या हो रहा है वन होगा और इसके नीचे फिफ्टी फोर। देखिए ये वाली मेथड मैंने आपको ऊपर करवाई है, आप आई बटन पे जाइए, एज वेल एज आपको डिस्क्रिप्शन में भी Non-Perfect Square root कैसे निकालना है ये आपको मिल जाएगा। तो यहाँ पर twenty seven plus one upon four hundred है, तो वन को अगर फिफ्टी फोर से डिवाइड करेंगे तो फिफ्टी फोर को जस्ट सिंपल डिवाइड नहीं होगा तो उसका जीरो रखना पड़ेगा। यहाँ पर पॉइंट रखेंगे तो एक जीरो आएगा, फिफ्टी फोर वन सेकेंड नहीं डिवाइड होगा तो यहाँ पर जस्ट सिंपल है हंड्रेड हो जाएगा, फिफ्टी फोर वन जा फिफ्टी फोर ये बन जाएगा। और यहाँ पर आपका आंसर बनेगा फोर्टी सिक्स, वन सेकेंड जीरो लगाना पड़ेगा एंड फिफ्टी फोर नाइन जा के आसपास आएगा। तो ट्वेंटी सेवन पॉइंट जीरो वन हमें दो डेसिमल्स तक लेना है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। प्लस यहाँ पर क्या लेंगे हम थ्री थ्री सिक्स फाइव है, तो देखिए थ्री थ्री सिक्स फाइव, तो देखिए थ्री थ्री सिक्स फाइव के आसपास के नंबर का रूट हमें देखना है। तो मैं आपको बताना चाहूँगा, देखिए थ्री थ्री सिक्स फाइव यानी कि थ्री थाउजेंड सिक्स हंड्रेड है, इसके नज़दीकी है, इसका रूट निकालेंगे सिक्सटी बनेगा। सिक्सटी माइनस हम क्या करेंगे, यहाँ पर हम इसे क्या माइनस करेंगे, थ्री थ्री सिक्स फाइव माइनस कर देंगे। तो यहाँ पर पाँच तीन टू थर्टी फाइव, तो टू थर्टी फाइव डिवाइड बाई क्या होगा, यहाँ पर इसका दुगना कर लो, ठीक है, और ये पाँच से डिवाइड होगा तो जस्ट सिंपल ट्वेंटी फोर फाइव जब बन जाएगा और ये फोर फाइव जा twenty five and five four five जा सॉरी फाइव फोर जा ट्वेंटी फाइव एंड फाइव सेवन जा, यानी कि ट्वेंटी सेवन बना, सॉरी फोर्टी सेवन बना, forty seven divide by twenty four कर लेंगे, ठीक है। तो ट्वेंटी फोर वन जा ट्वेंटी फोर बचा यहाँ पर ट्वेंटी थ्री, डिवाइड नहीं होगा उसका जीरो लगा दो और यहाँ पर पॉइंट हो जाएगा ट्वेंटी फोर नाइन जा टू वन सिक्स, तो यहाँ पर बना फोर्टीन, ठीक है। तो सिक्सटी माइनस वन पॉइंट नाइन हो जाएगा यहाँ पर, सिक्सटी माइनस वन पॉइंट नाइन तो कितना बनेगा, फिफ्टी एट पॉइंट वन बन जाएगा। तो फिफ्टी एट पॉइंट वन यहाँ पर आप प्लस कर दो, ठीक है। एग्जैक्ट आप कैलकुलेट नहीं करोगे तो भी चलेगा। Question mark into four point nine three six है, यानी कि नियर बाय है फाइव का। अब आप जो है यहाँ पर इन दोनों का एडिशन करो सबसे पहले, तो आठ और सात पंद्रह, वन कैरी किया, पाँच और तीन आठ, ये हो गया divide by five question mark. तो यहाँ पर आपका आंसर क्या बना, सेवनटीन। तो ऑप्शन विल बी सी. तो देखिए बहुत ही आसानी के साथ हमने क्वेश्चन को सॉल्व कर लिया। देखिए ये पहला क्वेश्चन है, आपको दिक्कत होगी सॉल्व करने में और मैं समझा रहा हूँ, इसलिए भी मुझे छः मिनट ऑलमोस्ट लग गई है। इसके साथ मैं आपको एक्सप्लेन भी कर रहा हूँ, ठीक है। बट एग्जामिनेशन में हम इतना टाइम नहीं लेंगे, ठीक है। तो होप्स आपको पूरी तरीके से समझ में आ रहा है। चलो बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। Seven eight two four divide by, देखिए forty seven point eight seven है, तो हम क्या करेंगे seven eight two four divide by forty eight कर लेंगे, ठीक है। Plus three two three six divide by fifty seven कर लेंगे, is equal to question mark. अब देखिए यहाँ पर भी अगर हम नोट करेंगे तो ये हमने इसको राउंड ऑफ कर दिया, आप दिखाई दे रहा है आपको, और यहाँ पर अभी हम राउंड ऑफ कर लेंगे। अब देखिए ये नंबर तो बारह से डिवाइड हो रहा है, क्या ये नंबर हो रहा है छः आठ और छः चौदह फोर्टीन, फोर्टीन प्लस सेवन ट्वेंटी one, यानी कि ये दोनों नंबर ऊपर नीचे तीन से डिवाइड हो रहे हैं, ये मालूम पड़ गया। यानी कि छः से भी डिवाइड हो रहा है बिकॉज यूनिट डिजिट क्या है, इवन नंबर है, ठीक है। तो चलो हम सीधा ही डिवाइड कर लेते हैं। तो यहाँ पर क्या बनेगा, यहाँ पर क्या बनेगा, यहाँ पर हम इसको क्या करेंगे, छः से डिवाइड कर लेंगे, तो यहाँ पर बन जाएगा आठ, और यहाँ पर हम कर देंगे सिक्स वन जा सिक्स, फिर सिक्स थ्री जा एटीन, जीरो सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर, तेरह सौ चार बन जाएगा, ठीक है। समझ में आ रहा है, मैंने ऊपर नीचे छः से डिवाइड कर लिया। तो अब तेरह सौ चार को हम अगर हम आठ से डिवाइड करेंगे तो एट वन जा एट, यहाँ पर बना क्या, पाँच बनेगा। देखिए मैं डायरेक्ट डिवाइड कर रहा हूँ, इसमें आपको दिक्कत नहीं होनी चाहिए। तो यहाँ पर आपको पाँच बनेगा, एट सिक्स जा फोर्टी एट बनेगा एंड एट थ्री जा ट्वेंटी फोर, तो वन सिक्सटी थ्री बना। प्लस अब देखो फिफ्टी सेवन अगर हम सिक्स कर देते हैं तो यहाँ पर सिक्स से नहीं होगा, फाइव से होगा। तो फिफ्टी सेवन आप क्या कीजिए, 57 इंटू फाइव, क्या आपका आंसर होता है, 285 होता है, ठीक है। तो यहाँ पर 285 बना और इसको अगर हम 323 में से अगर हम माइनस करेंगे तो 38 आएगा। 386 को अब हम 57 से डिवाइड करेंगे तो 57 सिक्स जा, तो सीधा ही आपका आंसर बन जाएगा। 57, 57 इंटू सिक्स करेंगे, देखिए 57 इंटू सिक्स तो 342 बनता है, ठीक है। तो 342 हम यहाँ पर सीधा ही, सॉरी यहाँ पर 57 हम सीधा ही नहीं लिख सकते, एक्चुअली मेरी एक गड़बड़ हो गई, थोड़ा सा ध्यान भटक गया। तो हम यहाँ पर 56 लिखेंगे, यस 56 ही रखेंगे, ठीक है। तो हमने क्या किया, देखिए सबसे पहले 3236 है डिवाइड बाय 57 किया, 57 फाइव जा, यहाँ पर जो बना है 285 बना है, तो इसको हमने माइनस कर दिया। उसके बाद, उसके बाद यहाँ पर जो है हमने इसका डिफरेंस निकाला, जो भी डिफरेंस आया है वो आया है 386 आया है, और यहाँ पर जो है इसका 6, ठीक है। तो 163 प्लस अगर हम 256 करेंगे तो कितना बनेगा, 219 बनेगा, यानी कि इसके नज़दीक है। देखिए 219 कहीं पर भी ऑप्शन नहीं है, बट इसके सबसे करीबी कौन सा है, 220, तो ऑप्शन will be B. तो देखिए बहुत ही आसानी के साथ हमने क्वेश्चन को सॉल्व कर लिया है, ठीक है। होप सो क्लियर है। देखिए क्वेश्चन को इसी तरीके से सॉल्व करना पड़ता है। ये जो फिगर्स है इसको राउंड अप करनी पड़ेगी आपको, और इसको कुछ फिगर्स को आपको छोड़नी भी पड़ेगी, ठीक है। तो देखिए हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 425 की तरफ जा रहे हैं हम। क्वेश्चन नंबर 425 देखिए 0.028, तो हम क्या करेंगे 28 अपॉन 1000 लिख देंगे, इंटू 312 कर देंगे, प्लस 12 अपॉन 1000 कर देंगे, और इसका परसेंटेज है देखिए 0.012 परसेंटेज है, ठीक है। तो इसका भी हम क्या करेंगे, इंटू 100 लगा देंगे, इंटू 416 कर देंगे, ठीक है। देखिए क्वेश्चन बहुत ही आसान है, आप इसको कॉम्प्लिकेटेड मत बनाइए। आपको क्या करना है, सीधा 28, देखो मैंने आपको सीधा बताया था, 28 इंटू टू कितना बनेगा, 56 बनेगा, 5 रख दो, 28 वन जा 28 प्लस 5 कितना बनेगा, 33, 3 लिखा, यहाँ पर 3 कैरी ओवर कर दिया, 28 थ्री जा 84 प्लस 3 87, 8736, ठीक है। और यहाँ पर 3 पॉइंट लग जाएंगे, यानी कि 8.736 बन गया। अब इसको क्या करो आप 12 को इसको साथ मल्टीप्लाई करो, 12 सिक्स जा 72, 7 कैरी किया, 12 वन जा 12 प्लस 7 19, 1 कैरी किया, 12 फोर जा 48 प्लस 1 49, 4992, ठीक है, 4992 ये आपका बन गया। देखिए ध्यान दीजिए, वन सेकेंड में कर रहा हूँ, 12 सिक्स जा सेवेंटी टू, टू लिखा, सेवन कैरी किया, ट्वेल्व वन जा ट्वेल्व प्लस सेवन नाइनटीन, यानी कि वन कैरी हुआ, ट्वेल्व इंटू फोर, यहाँ पर जो है फोर्टी एट आएगा, plus one four nine nine two. अब जस्ट सिंपल हम क्या करेंगे, इसका जो है, इसका जो है यहाँ पर आ, जो है ज़ीरो लगा देंगे। यहाँ पर क्या बन रहा है, इसका जो है यहाँ पर जो है ज़ीरो लगा देंगे हम, सिंपल है। कितने ज़ीरो लगाएंगे मुझे बताइए ज़रा। तो हम यहाँ पर इसकी जो ज़ीरो लगाने वाले वो पाँच ज़ीरो लगाने वाले, zero point zero four nine nine two, ठीक है। अब इसको हम प्लस कर देंगे तो यहाँ पर देखिए सबसे ज़्यादा डेसिमल इसी में है, तो जस्ट सिंपल है, हमें दिख रहा है कि एट पॉइंट कुछ थर्टीन ही जा रहा है, ठीक है, सेवन सेवन के आसपास ही जा रहा है। तो देखिए एट पॉइंट सेवन सेवन के सबसे नज़दीक कौन है, बाईस है, नहीं, अठारह है, नहीं, फोर्टीन या सिक्स हो सकता है, बट सबसे नज़दीक क्या है, टेन है। तो ऑप्शन क्या बनेगा, डी। तो देखिए इसी तरीके से आपको क्वेश्चंस को टैकल करना है, आपको बिल्कुल भी घबराना नहीं है और आपको बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना है कि हम यहाँ पर आंसर क्या दें। बिकॉज क्या होता है कि जब हम ऐसे क्वेश्चन को कैलकुलेट करते हैं ना तो हमारा कॉन्फिडेंस जो है वो डाउन हो जाता है कई दफ़ा। ये चीज़ मैंने देखी हुई है। तो आपको बिल्कुल भी कॉन्फिडेंस आपका डाउन नहीं करना है। होप सो आपको पूरी तरीके से क्वेश्चन जो है वो क्लियर हो रहे हैं, ठीक है। तो चलो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया है, question number one four twenty six दिया है यहाँ पर। क्वेश्चन नंबर फोर ट्वेंटी सिक्स है वो one eighty nine into three point two seven है। तो जस्ट सिंपल है वन एटी नाइन, अब देखिए यहाँ पर इंटू थ्री पॉइंट टू सेवन, देखिए one eighty nine point zero eight nine, इसको मैं निगलेक्ट कर रहा हूँ, ठीक है। उसी तरीके से plus four point zero zero four into eleven triple one point eight one nine है, तो मैं क्या करूँगा वन वन टू कर दूंगा। समझ में आ रहा है। तो देखिए यहाँ पर मुझे दिख रहा है ये वाला कैलकुलेशन ज़्यादा आसान है, तो 48 और ये 448 बन गया, ठीक है, ये बन गया। अब देखिए हम ऑप्शन को एक बार ध्यान से देख रहे हैं, तो ऑप्शन को देखेंगे। देखिए मैं बीच में आपको जानबूझकर इंटरप्ट कर रहा हूँ, रीज़न इज़ दैट हमें मालूम पड़े कि क्या करना है। यहाँ पर 1015 है, यहाँ पर जो है आपका ऑप्शन क्या है 1035, यहाँ पर 1065, यहाँ पर क्या है 1085 और 2005। इसका मतलब क्या हुआ यहाँ पर, इसका मतलब आपका ये होगा कि अगर हमने थोड़ी सी भी गड़बड़ की तो हमारा आंसर जो है वो 20 के डिफरेंस की वजह से जो है इधर उधर जा सकता है। तो हम कोशिश करेंगे कि इसका भी मल्टीप्लिकेशन क्या करें, परफेक्टली करें। तो 189 इंटू थ्री टू सेवन कर लो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। थ्री टू सेवन कर लो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब देखिए यहाँ पर क्या बोला है 189 इंटू थ्री पॉइंट टू सेवन, ठीक है। तो आपके पास देखिए अगर आप अगर ऐसा करते हैं इसमें कि सर 189 है इसकी जगह पे 190 कर लेते हैं एंड यहाँ पर इंटू थ्री कर लेते हैं, ठीक है, तो उसमें क्या होगा, तो अगर हम बात करें 190 इंटू थ्री की तो वो बनता है 570। बट मैं आपको बताना चाहूँगा कि 189 इंटू थ्री टू सेवन जो ये है जो थ्री टू सेवन इसकी वैल्यू है ये वैल्यू ज़्यादा बननी चाहिए। रीज़न is that यहाँ पर पॉइंट सेवन टू सेवन जो है ना वो वन एटी नाइन से मल्टीप्लाई हो रहा है। तो जस्ट सिंपल है, अगर हम बात करेंगे ट्वेंटी सेवन इंटू फोर करते हैं तो कितना बनेगा, यहाँ पर ट्वेंटी सेवन इंटू फाइव कर दो, चलो ट्वेंटी सेवन इंटू फाइव, तो ये one point something means twenty five five ये वन ट्वेंटी फाइव आ जाता है, तो ये वन पॉइंट समथिंग बढ़ जाता है। समझ में आ रहा है? तो वन पॉइंट टू के आसपास चला जाता है, वन पॉइंट जीरो टू के आसपास ले लो हम इसे। तो अगर हम बात करें पॉइंट टू सेवन जो है, पॉइंट टू सेवन को भी आप क्या करो वन नाइन्टी से मल्टीप्लाई कर लो, तो नाइनटीन थ्री जा फिफ्टी सेवन यानी कि फिफ्टी वन के अराउंड इसमें कुछ वैल्यू ऐड हो जाएगी। जस्ट सिंपल है, देखो कैसे कैलकुलेशन करना है ये मैं आपको पूरी तरीके से बता रहा हूँ। या तो आप one eighty nine into three two seven के साथ मल्टीप्लाई करो, या आप एग्जैक्ट मल्टीप्लाई करो तो ये तो फाइव सेवेंटी प्लस सॉरी ये यहाँ पर बन जाएगा सिक्स ट्वेंटी के अराउंड कुछ बन जाएगा, प्लस यहाँ पर फोर फोर एट अराउंड आ जाएगा। तो यहाँ पर आठ, यहाँ पर बन जाएगा सिक्स और छः और चार, वन जीरो सिक्स एट, यानी कि वन जीरो सिक्स फाइव इसका आंसर होना चाहिए जब आप इसको मल्टीप्लाई करोगे। देखिए मैं मल्टीप्लिकेशन नहीं कर रहा हूँ, इसके लिए मैंने आपको थ्री बाई थ्री का मल्टीप्लिकेशन पूरी तरीके से बता दिया है। और अगर मैं बात करूँ आपको, तो अगर हमें ये मल्टीप्लिकेशन नहीं करना है तो हम क्या करेंगे, वन नाइन्टी इंटू थ्री कर लो, फाइव सेवेंटी बन गया। और one ninety into point two five कर लो ना आप, अगर आपको ऐसी दिक्कत है तो ये अराउंड यहाँ पर जस्ट सिंपल है फाइव सेवेंटी प्लस फोर्टी फाइव ये ऐड हो जाएगा, फोर्टी फाइव के अराउंड ही ऐड होगा। तो यहाँ पर पाँच सात और चार ग्यारह वन और ये सिक्स वन फाइव के आसपास आएगा। तो सिक्स वन फाइव बना प्लस यहाँ पर फोर फोर एट बन रहा है, समझ में आ रहा है। तो आठ और पाँच तेरह, वन चार और एक पाँच और एक छः और छः और चार दस, वन जीरो सिक्स थ्री बन रहा है। तो यहाँ पर ऑप्शन सी बन जाएगा। समझ में आ रहा है। देखिए मैंने आपको यहाँ पर दो तीन तरीके से कैलकुलेशन समझाए, ठीक है। मैं वन सेकेंड रिपीट कर रहा हूँ, ध्यान दीजिए। देखिए one eighty nine into three two seven आप कर लो, फिर जो भी आंसर आएगा उसमें से दो पॉइंट निकाल देना, ठीक है। दूसरा आप वन नाइन्टी इंटू थ्री कर लो एंड प्लस one ninety into point two five कर लो। देखिए वन एटी नाइन है बट मैंने ये कर लिया, ठीक है। तो इससे हमारा देखिए फोर्टी फाइव इंटू टू कितना बनता है, नाइन्टी बनता है, नाइन्टी इंटू टू यहाँ पर बन जाता है वन एटी। तो यहाँ पर फोर्टी फाइव या फोर्टी सेवन भी हम ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और यहाँ पर फाइव सेवेंटी बन गया। तो ये इस तरीके से हम अप्रोक्सीमेशन आंसर देखिए इसको हम कैलकुलेट कर सकते हैं। तो होप सो आपको पूरी तरीके से क्लियर है, ठीक है। अब नेक्स्ट हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है क्वेश्चन नंबर फोर टू सेवन है, ठीक है। देखिए फोर टू सेवन में क्या है, three point two four in of of यानी कि फाइव एट फोर टू इंटू यहाँ पर one ninety four point seven nine है, ठीक है। देखिए आप क्वेश्चन को बहुत ध्यान से देखिए। तो देखिए ये क्वेश्चन को हम कैसे सॉल्व करें इसको मैं पूरी तरीके से बता रहा हूँ। तो देखिए यहाँ पर one ninety four point seven nine है, तो हम यहाँ पर थ्री पूरा लेंगे, three point two four into five eight four two divide by one ninety five ले लो।
ठीक है, इसको राउंड अप कर देता हूँ। अब देखिए यहाँ पर ऑलमोस्ट ये 200 बन रहा है, यानी कि यहाँ पर सत्ताईस दूना चौपन बनता है, अट्ठाईस दो छप्पन, यानी कि यहाँ पर उनतीस या तीस के आसपास कोई अमाउंट आ रही है। देखिए एग्जैक्टली तीस के आसपास आएगी। ठीक है, आप क्या कीजिए, देखिए समझ में आ रहा है आपको, आप क्या कीजिए 195 इंटू थ्री करोगे तो आपको एग्जैक्टली जो है आ, जो है थर्टी ही बनेगा। ठीक है, समझ में आ रहा है। 195 इंटू आप क्या कीजिए, 195 इंटू क्या कीजिए, थर्टी कीजिए, तो आपको जो है यहाँ पर पाँच हज़ार नौ सौ के आसपास कोई वैल्यू बनेगी। ये हमने अप्रोक्सीमेट किया। And thirty into three point two four आप करोगे तो थर्टी इंटू थ्री नाइन्टी बनता है और thirty into point two four यानी कि ट्वेंटी फोर थ्री जा सेवेंटी टू, तो यहाँ पर बन जाएगा प्लस सेवन पॉइंट टू, यानी कि यहाँ पर नाइन्टी सेवन पॉइंट टू सीधा आंसर। तो नाइन्टी सेवन पॉइंट टू यानी कि नज़दीकी सबसे आंसर बनेगा नाइन्टी सेवन, because देखिए इसमें डिस्टेंस थोड़ा सा ज़्यादा है, हालांकि ninety seven and one zero two में कन्फ्लिक्ट हो सकता है, बट मैंने क्वेश्चन को बहुत अच्छे से टेकल किया है, इसलिए कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए। ठीक है, चलो एक बार वापस समझते हैं इसी क्वेश्चन को। देखिए मैंने क्या किया, three point two four into five eight four two divide by one ninety five round off कर दिया। अब वन नाइन्टी फाइव को अगर हम देखिए दो सौ इंटू तीस कर लेते हैं तो छः हज़ार के आसपास बन जाता है, समझ में आ रहा है। तो उस तरीके से डेढ़ सौ यहाँ पर माइनस हो जाएगा। Is it clear? Because क्या होगा, थर्टी इंटू फाइव क्या बनेगा, वन फिफ्टी बन रहा है। देखिए समझिए one ninety five into thirty है, तो मैंने क्या किया दो सौ माइनस पाँच इंटू थर्टी कर दिया, तो यहाँ पर बन गया छः हज़ार माइनस वन फिफ्टी, तो यहाँ पर फाइव एट फाइव जीरो के अराउंड को आ रहा है, तो अप्रोक्सीमेट थर्टी आ गया। Thirty into three point two four, तो थर्टी इंटू थ्री नाइन्टी बन गया, plus zero point means point two four into thirty, तो ट्वेंटी फोर थ्री जा सेवेंटी टू, तो जीरो पॉइंट सेवन टू बन रहा है, तो ninety point seven sorry ninety seven point seven point two बन जाएगा, नाइन्टी सेवन पॉइंट टू। तो यहाँ पर ऑप्शन will be D बन जाएगा। Is it clear? तो कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए आपको। देखिए मैंने कोशिश की है कि आपको जो है ये सभी क्वेश्चन जो है बहुत इजीली सॉल्व करके दूँ। ठीक है, तो होप सो आपको पूरी तरीके से ये क्वेश्चन समझ में आ रहा है, आपको कोई भी दिक्कत नहीं होनी चाहिए। आप थोड़ी प्रैक्टिस लगातार कीजिए तो आपको समझ में आएगा ये क्वेश्चन कैसे है और किस तरीके से सॉल्व करते हैं। ठीक है, तो लेट्स सी हम नेक्स्ट क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। देखिए अब यहाँ पर है cube root five four eight seven zero, cube root में है क्या है five four eight seven zero into यहाँ पर स्क्वायर रूट में क्या है वन टू टू जीरो, समझ में आ रहा है वन टू टू जीरो। तो आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा, तो ये जो है देखिए ये जो है थर्टी फाइव के आसपास के नंबर्स हैं। थर्टी फाइव का अगर आप स्क्वायर करते हो तो क्या बनता है फाइव फाइव जब ट्वेंटी फाइव एंड फोर थ्री जब ट्वेल्व, वन टू टू फाइव बनता है, यानी कि थर्टी फोर पॉइंट कुछ समथिंग होना चाहिए, यानी कि मैंने थर्टी फाइव ले लिया। ठीक है, तो ये रूट निकालना ईजी है, या तो फिर मैंने आपको सिखाया था कि आप क्या कीजिए थर्टी फाइव लिया फिर, ठीक है, फिर यहाँ पर क्या करेंगे, माइनस फाइव अपॉन सेवेंटी, तो यहाँ पर क्या बनेगा, फाइव फाइव वन जा फाइव, इसको सेवेंटी से सेवेंटी को फाइव से डिवाइड कर लो, सेवेंटी को फाइव से डिवाइड करोगे तो क्या आंसर बनेगा, देखिए वर्बली बताना है, फोर्टीन बन जाएगा, तो वन बाय फोर्टीन बनेगा, ठीक है। तो फोर्टीन, अब वन को फोर्टीन से डिवाइड करेंगे तो क्या बनेगा, पहले तो पॉइंट लग जाएगा, फिर ज़ीरो, वन सेकेंड ज़ीरो एंड यहाँ पर वन सेकेंड ज़ीरो, तो फोर्टीन सेवन जा नाइन्टी एट, तो thirty five point thirty five में से ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो सेवन माइनस करेंगे तो बनेगा thirty four point nine three. Is it clear? ये आपका आंसर बनेगा। अब देखिए क्यूब रूट देखते हैं, क्यूब रूट कैसे निकालना है। अब देखिए ये Non-Perfect Cube root है, आपको देखते ही समझ में आ जाना चाहिए। रीज़न is that यहाँ पर जो है आप दिखा, आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पर जो है ट्रिपल जीरो होना चाहिए, यहाँ पर क्या है फाइव फोर एट सेवन जीरो। इसका अगर आप क्यूब रूट निकालते हो तो क्या बनेगा, तो उसके लिए देखिए मैंने आपको सिखाया था Non-Perfect क्यूब नंबर का क्यूब रूट कैसे निकालना है। ऊपर आप आई वीडियो में जाइए और जो नोटिफिकेशन से उसमें देख लीजिए कि मैंने आपको Non-Perfect क्यूब का क्यूब रूट कैसे निकालना है, ये मैंने आपको पूरी तरीके से बताया है। इसके अलावा मैं आपको बताना चाहूँगा कि डिस्क्रिप्शन में इसकी लिंक भी मिल जाएगी, आप एक बार गो थ्रू कर लीजिए। तो अगर हम बात करें इस नंबर की तो फाइव फोर एट सेवन ज़ीरो, तो जस्ट सिंपल है, अगर हम फोर्टी का क्यूब करते हैं तो क्या बनता है, सिक्सटी फोर थाउजेंड बनता है या नहीं बनता, आप चेक कर लीजिए। फोर फोर जा सिक्सटीन, फोर जा सिक्सटी फोर, तो देखिए ये आपको इसके नज़दीक दिख रहा है। और आप थर्टी का क्यूब कीजिए तो थर्टी का क्यूब कितना बनता है, थ्री थ्री जा नाइन, ट्वेंटी सेवन थाउजेंड। तो देखिए ये, ये value five four eight seven zero किसके नज़दीक है, सिक्सटी फोर थाउजेंड के। तो मेरे हिसाब से ये जो है थर्टी एट के आसपास कोई नंबर होना चाहिए जिससे आपका आंसर बन जाएगा। अब जस्ट सिंपल है, अगर आप thirty eight into thirty five करेंगे तो आपका आंसर बन जाएगा, यानी कि थर्टी एट, देखिए यहाँ पर देखिए थर्टी एट का क्यूब जो बनता है ना फाइव फोर एट सेवन टू बनना चाहिए, यही नंबर बनना चाहिए, बिकॉज देखिए यहाँ पर अप्रोक्सीमेट बोला है, ठीक है। और आप जो है ऊपर आई बटन पर क्लिक कीजिए, आपको अप्रोक्सीमेशन में क्यूब रूट कैसे निकालना है ये मैंने आपको बता दिया है। अब आपके लिए जो है बहुत ही आसान हो गया, थर्टी एट इंटू थर्टी फाइव करेंगे तो यहाँ पर आपका आंसर क्या बन जाएगा, वन थ्री थ्री ज़ीरो। देखिए मैंने कैसे किया, थर्टी फाइव इंटू एट कर दिया तो ये बना टू एटी, तो ज़ीरो लिखा ट्वेंटी एट कैरी कर लिया। थर्टी एट इंटू थ्री कितना बनता है, one zero five, one zero five plus twenty eight, one three three zero, ये अप्रोक्सीमेशन अमाउंट बनेगी, ठीक है। तो होप सो आपको जो है यहाँ पर पूरी तरीके से जो क्वेश्चन है वो क्लियर हो गए हैं, कोई भी दिक्कत नहीं है, आपको बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होनी चाहिए, ठीक है, कोई भी दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अब देखिए यहाँ पर क्या हो रहा है, आपको ये चीज़ क्लियर हुई, यहाँ पर ये क्या हो रहा है, आपको ये चीज़ क्लियर हुई या नहीं हुई मुझे बताइए।
देखिए आपको पूरी तरीके से इन्फॉर्मेशन इसकी मिलनी चाहिए, पूरी जानकारी मिलनी चाहिए कि ये कैसे सॉल्व होता है। तो देखिए आज जो है हम यहीं पर रुकेंगे, बट आगे बढ़ने से पहले आपको मैं बताना चाहूँगा ये जो कुछ क्वेश्चन है आपको जो नीचे दिए गए हैं ये आप पूरे तरीके से सॉल्व कीजिए इसी तरीके से, ठीक है, जो भी मैंने आपको क्वेश्चंस करवाए हैं। और ये जो क्वेश्चन है तकरीबन 450 तक के क्वेश्चन है, यानी कि मैंने आपको 423 से लेके 450 क्वेश्चन दिए हैं। आप इसको गो थ्रू कर लीजिए और सॉल्व कीजिए और मुझे बताइए कि आपको सभी क्वेश्चंस आपने सॉल्व किए या नहीं किए, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। वैसे मैं आपको बताना चाहूँगा ये क्वेश्चन जो है प्रीवियस ईयर सॉल्व क्वेश्चन है, प्रीवियस ईयर की जो एग्जाम्पल में एग्जामिनेशन में पूछे गए हैं प्रीवियस ईयर एग्जाम में, वही मैंने क्वेश्चंस लिए हैं। तो आप ये कोशिश करना कि ये क्वेश्चन सभी के सभी सॉल्व करें एंड कोशिश करें कि आप जो है इसका आंसर सही तरीके से दें। बाय द वे मैं आपको ये भी बताना चाहूँगा कि अगर आपको किसी क्वेश्चन में डाउट है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए कि सर ये क्वेश्चन कैसे सॉल्व होगा, तो मैं आपको उसका अलग वीडियो बना के मैं आपको ज़रूर शेयर करूँगा, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही। आशा रखता हूँ आपको ये सभी के सभी क्वेश्चंस अच्छी तरीके से समझ में आए होंगे और मैंने कैसे सॉल्व किए ये भी आपको पूरी जानकारी मिली होगी। तो गाइज़ आज के लिए मैं यहीं पर रुकता हूँ। आपको इसी तरीके से अप टू डेट जो है नए नए क्वेश्चंस एंड नए नए मटेरियल जो है आपको शेयर किया जाएगा थ्रू वीडियो कोचिंग। आप हमारे साथ बने रहिए और हो सके आप अपने दोस्तों को भी जो है इसके साथ जोड़िए। सो आज मैं यहीं पे रुकूंगा। Thank you very much for watching this video.